गाव में इंसान तो हो वक्त की रोटी के लिए चूज रहा है कहीं दुश्मनी के नाम पर कहीं सरादों के नाम पर एक इंसान दूसरे इंसान को मार रहा है क्या ये जीवन जीने की वज़ा है मौली मुझे जीने का मकसद मिल गया मौली तो आज भी नहीं तूटेगा अन्ना का अंशन ग्यारा दिन से बिना कुछ खाए अन्ना जी अंशन पर है पिछले बयाली सालों से ये नेदा लोग लोकपाल पर चर्चा कर रहे न और कितनी चर्चा करेंगे इस चोहतर बरस के बोड़े में क्या खासियत है कि देश के हर कोने से सब लोग यहां इस सड़क पर उतराएगा सर आज से हमारे देश में हमारा बनाया हुआ सम्विधान लग हुआ है अब जनता मालिक हुई है देश के लिए लड़ने का मोका नसीब वालों को मिनता है अगर हम गाउवाले मेहनत करके इस बारिश के पानी को रोग पाए तो हम गाउवालों की जिन्दकी को खुशाल होने से कोई रोग नहीं पाएगा यह तो सरकारी काम है, हम क्यों करें? कि अब वक्त आ गया है कि हम एक निर्णे लिए किसान बहुत तकलीव पे है, हमारी फसले बरबाद हो रही है मात्मा गांदी समझ दोगे आपने आपको अंचन पर बेटोगे अगर देश का विकास करना हो तो पहले गाउव का विकास करना होगा हम अपने लिए जीनी ही पा रहे हैं और ये दूसरों के लिए मरने को दियार है मर गया? मरवा नहीं अरे? हाट डेगा के मरने से अच्छा देश के भले के लिए मरना हारे पादी जेए!